Good evening students. So in today's session we are going to know more about uh, electric charges and electric flow and that is very interesting. ये जो चीज़ आप टेक्स्ट बुक में छोड़ देते हो ना कि it won't come in the exam but actually it is very important for basic concept regarding electricity. तो आज हम इसी को कवर करेंगे ताकि ज़्यादा से ज़्यादा हम चीज़ों को समझ सकें। अगर आपको लगता है कि ये कोई यूज़फुल नहीं है तो आप इसको स्किप करके नेक्स्ट वीडियो पे जा सकते हैं। So more to know flow of charges inside a wire. एक वायर के अंदर फ्लो चार्ज कैसे होता है उसको हम आज अच्छे से देखेंगे। So how does a metal conduct electricity? कोई भी मेटल हो तो वो electricity को कंडक्ट मतलब बहाता कैसे है? You would think that a low energy electron would have a great difficulty passing through a solid conductor. आप सोचोगे कि इलेक्ट्रॉन तो है वो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन के आसपास घूमता रहता है, अगर उसके पास लो एनर्जी है तो उसको सॉलिड कंडक्टर में से पास होने के लिए बहुत डिफिकल्टी का सामना करना पड़ेगा, या फिर वो हिलेगा ही नहीं जब तक उसको पोटेंशियल नहीं मिलता तब तक। बट एक्चुअली कोई भी मेटल में electricity बह रही हो या ना बह रही हो, उसके अंदर जो इलेक्ट्रॉन्स रहते हैं वो कंटिन्यूसली घूमते ही रहते हैं। आपको ये भी पता है कि हमारी वो तीन कक्षाएं जो आपने शायद नाइन्थ स्टैंडर्ड में पढ़ा हुआ होगा कि अलग-अलग कक्षाओं में अलग-अलग इलेक्ट्रॉन अलग-अलग स्पीड से घूमते रहते हैं कंटिन्यूसली। तो यहाँ पे मैंने एक फिगर डाली हुई है, यहाँ पे आप इस चीज़ को बहुत ही अच्छे से देख सकते हो। जब तक कि कोई पोटेंशियल डिफरेंस हमने यहाँ पे क्रिएट नहीं किया, ये जो negative potential positive potential create नहीं किया, तब तक ये इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन और न्यूट्रॉन के सेंटर के आसपास रैंडमली कोई भी डायरेक्शन में घुस-, घूम रहे हैं। तो उसकी वजह से क्या हो रहा है, जो इलेक्ट्रॉन फ्लो बनना चाहिए, इलेक्ट्रॉन, अ, कंडक्ट होना चाहिए, वो नहीं हो पा रहा। हालांकि इलेक्ट्रॉन हर जगह पे घूम रहे हैं, बट क्योंकि फाइनल मोमेंट इन सारे इलेक्ट्रॉन का ज़ीरो हो जाता है, क्योंकि एक अगर नॉर्थ में जा रहा है तो एक, अ, साउथ में जा रहा है, एक अगर वेस्ट में जा रहा है तो दूसरा ईस्ट में जा रहा है। इन शॉर्ट ये सारे इलेक्ट्रॉन्स एक दूसरे की फाइनल एनर्जी को ज़ीरो कर देते हैं। जबकि आप पोटेंशियल डिफरेंस यहाँ पे आप देते हो तो अब तब आप देखोगे कि सारे इलेक्ट्रॉन्स, क्योंकि ये नेगेटिव है, वो पॉजिटिव की तरफ अट्रैक्ट होके पॉजिटिव की तरफ जा रहे हैं। और उसी तरीके से हम electricity कंडक्ट करवा सकते हैं by giving potential difference, voltage difference दे के हम उनको एक लाइन में कर सकते हैं। यहाँ पे मैं एक लाइन वर्ड बोल रहा हूँ, फिर भी इलेक्ट्रॉन एक लाइन में कभी नहीं होते। ये चीज़ हालांकि बहुत ध्यान देने वाली है, क्योंकि ये इलेक्ट्रॉन अगर यहाँ से जा रहा है ना तो यहाँ से वो ड्रिफ्ट होके आगे जाएगा।
ड्रिफ्ट मतलब टोक्यो ड्रिफ्ट आपने मूवी देखी है तो उसमें गाड़ियाँ सीधी एक रोड पे नहीं चलती, वो रेस लगाते हैं ड्रिफ्ट करते हुए, घिसते हुए। इन द सेम वे ये इलेक्ट्रॉन्स भी अगर इस प्रोटॉन को छोड़ते हैं तो ड्रिफ्ट होके इस प्रोटॉन को पकड़ेंगे, बाद में ड्रिफ्ट होके इसको। दे वर कंटिन्यूसली ड्रिफ्टिंग, इसीलिए इलेक्ट्रॉन की स्पीड को हम ड्रिफ्ट स्पीड ही बोल सकते हैं। सीधी लाइन में इलेक्ट्रॉन कभी जा ही नहीं सकता। सो, हाँ, ये पॉइंट हो गया। Inside the solid, the atoms were packed together with very little spacing between them. कोई भी सॉलिड में या कोई भी मेटल में एटम बहुत ही एक दूसरे से नज़दीक बैठे हुए होते हैं, तो उनके बीच में जगह काफ़ी कम रहती है। But it turns out that the electrons are able to travel through a perfect solid crystal smoothly and easily, almost as if they were in vacuum. पर ये चीज़ ध्यान देने लायक है कि सॉलिड में इतनी कम जगह होते हुए भी इलेक्ट्रॉन उतनी ही आसानी से आगे बढ़ सकते हैं जितनी आसानी से वो वैक्यूम या स्पेस में आगे बढ़ सके। क्योंकि उसका भी आपने नाइन्थ स्टैंडर्ड में देख लिया कि प्रोटॉन और न्यूट्रॉन है और इलेक्ट्रॉन में यहाँ पे काफ़ी कम जगह दिख रही है। बट एक्चुअली अगर मैं सोलर सिस्टम के साथ अगर इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन न्यूट्रॉन को कंपेयर करूँ तो अगर सूरज हमारा प्रोटॉन है तो प्लूटो फर्स्ट कक्षा का एक इलेक्ट्रॉन है। उतने डिस्टेंस पे इलेक्ट्रॉन रहता है प्रोटॉन से। तो हालाँकि मेटल में बहुत कम जगह हो, बट इलेक्ट्रॉन के लिए वो जगह काफ़ी होती है घूमने के लिए। So the motion of electrons in a conductor, however, is very different from that of charges in empty space. फिर भी the motion of electron in conductors, जो हम कंडक्टर्स जिसमें बहाव बन सकता है, उसका मोशन काफ़ी अलग तरीके से होता है जैसे कि वो एम्प्टी स्पेस में हो। कैसे? क्योंकि एम्प्टी स्पेस में देयर इज नो प्रोटॉन, तो इलेक्ट्रॉन सीधी लाइन में जा सकता है एम्प्टी स्पेस में। फॉर एग्जाम्पल स्पेस की अगर मैं बात करूँ, अगर वहाँ पे कोई भी प्रोटॉन नहीं है और मैं एक इलेक्ट्रॉन को छोड़ दूँ धक्का देके, तो वो सीधी लाइन में जाएगा। But when we are talking about conductor, तो वहाँ पे बहुत सारे प्रोटॉन्स अलग-अलग जगह पे क्लोजली एक दूसरे से फिट होके बैठे हुए रहते हैं। तो एक अलग इलेक्ट्रॉन यहाँ से निकलता भी है तो दूसरा प्रोटॉन उसको अट्रैक्ट करेगा और उसकी स्पीड ड्रिफ्ट हो जाएगी। आप समझ रहे हैं? Very good. When a steady current flows through a conductor, जब भी कोई स्टेडी मतलब स्थित विद्युत प्रवाह जिसको हम बोलते हैं, जिसमें वेरिएबल ना हो, बदल ना रहा हो, उसको कंडक्टर से अगर पास करे तो electrons in it move with a certain average drift speed. यहाँ पे ड्रिफ्ट स्पीड आ गई, एवरेज ड्रिफ्ट स्पीड से ही वो आगे बढ़ सकता है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
One can calculate this drift speed of electron for typical copper wire carrying a small current and found to be actually very small in order of 1 millimeter per second. अगर ये ड्रिफ्ट स्पीड, अ, कोई है साइंटिस्ट जिसको जाननी है कि ये ड्रिफ्ट स्पीड कितनी होगी, अभी ड्रिफ्ट स्पीड एग्जैक्ट नहीं जान सकते क्योंकि ड्रिफ्ट स्पीड हर यहाँ पे अगर वो स्लोली घूम रहा है तो ज़रूरी नहीं कि यहाँ पे भी स्लो घूमे, यहाँ पे वो फास्ट भी हो सकता है। यहाँ स्लो, यहाँ फास्ट, यहाँ स्लो, यहाँ फास्ट, ये पूरा पूरा बदलता जाएगा। तो इन पूरे का हमें एवरेज ही निकालना पड़ेगा। That is the only way कि हम किसी भी इलेक्ट्रॉन की एवरेज ड्रिफ्ट स्पीड निकाल सके। अगर एक इलेक्ट्रॉन की आपने निकाल भी ली तो यहाँ पे तो बहुत सारे इलेक्ट्रॉन है फ्री, तो उन सभी की फिर से एक एवरेज निकालनी पड़ेगी, क्योंकि यहाँ पे मामला बहुत ही छोटा है तो एवरेज से ही काम चलाना पड़ेगा। तो यहाँ पे फिर से आप देख लीजिए कि जब तक यहाँ पे कोई भी पोटेंशियल डिफरेंस नहीं है तब तक सारे इलेक्ट्रॉन्स ऐसे ही प्रोटॉन्स के आसपास घूम रहे हैं। जैसे ही यहाँ पे इन्होंने फील्ड दे दी 40 की, तो सारे इलेक्ट्रॉन्स नेगेटिव से लेके पॉजिटिव तक दौड़ने लगे। यहाँ पे दौड़ना तो ठीक है, पर यहाँ पे आप इलेक्ट्रॉन को देखोगे तो वो मोशन भी स्ट्रेट लाइन में नहीं है। जब ये इलेक्ट्रॉन फील्ड सेट कर दी तो ये देखिए यहाँ पे जा रहा है, दूसरा यहाँ पे जा रहा है, ये घूमने के बाद यहाँ पे जा रहा है। So there are total randomness in the motion of electron. कोई भी इलेक्ट्रॉन आप ये नहीं बता सकते कि इसी रास्ते पे जाएगा। मूविंग फॉरवर्ड, और यहाँ पे तो इलेक्ट्रिक फील्ड 1 मिलीमीटर पर सेकंड, यानी कि बहुत ही कम स्पीड पे हम इसको चेक कर रहे हैं। अगर ज़्यादा पोटेंशियल डिफरेंस दे दिया ना तो इलेक्ट्रॉन तो दिखेंगे ही नहीं, क्योंकि आपको पता ही है कि लाइट बनती है फोटोन से, फोटोन बनते हैं इलेक्ट्रॉन से, तो it is a light of, uh, speed of light. तो नियरली ये सारी चीज़ें इम्पॉसिबल सी हो जाती है। So how it is then that the electric bulb light lights up as soon as we turn, uh, turn the switch on? तो ऐसे कैसे हो सकता है कि जैसे ही हमने स्विच स्टार्ट कर दी तुरंत ही बल्ब जलने लगा? इतनी ज़्यादा स्पीड की वजह से ऐसा होता है क्या? How does, how is it then electric bulb lights up? तो उतनी जल्दी इलेक्ट्रिक बल्ब कैसे, uh, स्विच ऑन हो जाता है? It cannot be that the current starts only when the electrons from one terminal to the electric supply physically reaches the other terminal through the bulb, because the physical drift to electrons is conducting the wire is very slow process. अभी ये चीज़ काफ़ी ध्यान देने लायक है। आप सोचोगे कि मैंने, अ, स्विच ऑन कर दिया, अभी स्विच ऑन करने के बाद, अ, स्विच के पास जो इलेक्ट्रॉन है वो तेज़ी से दौड़ेगा और लाइट तक पहुंचेगा और उसके बाद वो लाइट जलाएगा। ना, ऐसे नहीं हो रहा।
सारा कंडक्टर में, सारी वायर में इलेक्ट्रॉन्स है, बस वो दौड़ नहीं रहे एक डायरेक्शन में। तो इसी की वजह से अगर मैं फिर से ये फिगर ले लूँ तो आप अगर यहाँ पे स्विच स्टार्ट कर रहे हो तो उसका मतलब नहीं है कि यही इलेक्ट्रॉन यहाँ पे पहुंचेगा तब लाइट जलेगी, नहीं। यहाँ पे भले ही आप लाइट जलाओ पर यहाँ पे भी इलेक्ट्रॉन तो है ही। तो जब भी आप लाइट जलाओगे यहाँ से भले ही इलेक्ट्रॉन दौड़ने लगे, बट यहाँ पे जो इलेक्ट्रॉन है वो भी तो आगे बढ़ रहा है। इसी वजह से जब भी आप स्विच ऑन करते हो, चाहे वो पंखे का हो लाइट का हो, ज़ीरो टाइम के अंदर वो चीज़ स्टार्ट हो जाती है, क्योंकि जहाँ जहाँ पे पूरी वायर है वहाँ वहाँ पे इलेक्ट्रॉन है ही, बस उसको स्विच ऑन करने की देरी है ताकि वो दौड़ने लगे। इसी वजह से अगर वायर एक मीटर लंबी हो या एक किलोमीटर लंबी हो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। जैसे ही स्विच ऑन की आपका अप्लायंसेस स्टार्ट हो जाएगा। <clears throat> That the electron, the supply of the physically reaches the terminal through the bulb because the physically drift electrons in the conducting wire is very slow process. अगर वो इलेक्ट्रॉन दौड़ा और पहुंचा ना तो ये पूरी सिस्टम फेल हो जाएगी, बहुत ही स्लो हो जाएगी और हम electricity का यूज़ नहीं कर पाएंगे। तो अच्छा है कि हर जगह पे इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट होने की वजह से it is a zero time के अंदर हम किसी भी अप्लायंसेस को स्टार्ट कर सकते हैं। The exact mechanism of the current flow which take place with speed close to the speed of the light is fascinating, but it is beyond the scope of this book. अगर आप ये भी मान लो कि हर इलेक्ट्रॉन लाइट की स्पीड से दौड़ रहा है, इसी की वजह से लाइट तुरंत स्टार्ट हो रही है, तो ये सोचने में काफ़ी फैसिनेटिंग लगता है, but actually it is out of the scope of the book और out of the scope of the physics. ऐसा हो नहीं सकता, क्योंकि मान लीजिए कि मैं सूरज के पास कोई स्विच रख दूं और पृथ्वी के पास कोई बल्ब जला मतलब लगा दूं और इलेक्ट्रिक सर्किट बना दूं क्लोज एक पावर के साथ, और अगर ये जो कॉन्सेप्ट जो आप सोच रहे हो कि इलेक्ट्रॉन दौड़ के पहुंचेगा उसको हम कंसिडर करें, तो सूरज के पास जब आप स्विच जलाओगे तो बल्ब जलने के लिए साढ़े आठ मिनट का वक्त लगेगा, क्योंकि उतना डिस्टेंस है तो इलेक्ट्रॉन को दौड़ते दौड़ते साढ़े आठ मिनट लग जाएंगे। बट शुक्र है कि ऐसा नहीं है। इसी की वजह से अगर सूरज के पास आपने स्विच जलाई तो पृथ्वी के पास वो बल्ब तुरंत ही जल जाएगा within no time. So do you feel like probing this question at an advance level? तो क्या आप चाहते हो कि इस क्वेश्चन को एक अनदर लेवल पे हम सेट करें? उसके लिए हम आगे जाएंगे और ज़्यादा समझेंगे, पर आज के लिए इतना ही। It is a more to know, ये ज़्यादा है आपके एग्ज़ाम के लिए, ये क्वेश्चन नहीं है, फिर भी बड़ा ही अच्छा और डीप डाउन कॉन्सेप्ट वाला क्वेश्चन है, so I covered it up. So आज के लिए बस हम इतना ही रखेंगे। In next online session we will continue with the another next topic. Till then thank you so much और रिवाइज करते रहिए।